किसी गाव में एक गरीब व्यापारी अपने गधे के साथ रहा करता था। व्यापारी का घर बाजार से कुछ दूरी पर ही था। वह रोज गधे की पीट पर सामान की बोरियां रख कर बाजार जाया करता था। व्यापारी बहुत अच्छा और दयालू इंसान था और अपने गदे का अच्छी तरह ध्यान रखता था. गधा भी अपने मालिक से बहुत प्यार करता था, लेकिन गदे की एक समस्या थी कि वह बहुत अलसी था. उसे काम करना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता था. उसे सिर्फ खाना और आराम करना पसंद था एक दिन व्यापारी को पता चला कि बाजार में नमक की बहुत मांग है उस दिन उसने सोचा कि अब वो बाजार में नमक बेचा करेंगे जैसे ही हाट लगने का दिन आया व्यापारी ने नमक की चार बोरियां गधे की पीठ पर लादी और उसे बाजार चलने के लिए तैयार किया व्यापारी गधे के आलसीपन के बारे में जानता था इसलिए गधे के न चलने पर उसने गधे को एक दो बार धक्का दिया और गधा चल पड़ा नमक की बोरिया थोड़ी भारी थी, जिस वज़ा से गधे के पैर काम प्रहे थे और उसे चलने में मुश्किल हो रही थी किसी तरह गधे को धक्का देते हुए व्यापारी उसे आधे रास्ते तक ले आया व्यापारी के घर और बाजार के बीच एक नदी पढ़ती थी, जिसे पूल की मदद से पार करना पढ़ता था गधा जैसे ही नदी पार करने के लिए पूल पर चड़ा और कुछ दूर चला, उसका पैर फिसल गया और वह नदी में गिर गया गधे को नदी में गिरा देख, व्यापारी घबरा गया और हडबड़ाते हुए तेर कर उसे नदी से निकालने जा पहुचा व्यापारी ने किसी तरह अपने गधे को नदी से बाहर निकाल लिया जब गधा नदी से बाहर आया तो उसने देखा कि उसकी पीट पर लदी बोरियां हलकी हो गई हैं सारा नमक पानी में घुल गया था और व्यापारी को आधे रास्ते से ही बापस घर लोटना पड़ा इस वज़े से व्यापारी का बहुत नुकसान हो गया लेकिन इस खटना से आलसी गधे को बाजार तक न जाने की एक तर्कीब सूझ गई थी अगले दिन बाजार जाते समय जब पुलाया तो गधा जान बूच कर नदी में गिर गया और उसकी पीट पर टंगी बोरियों में रखा सारा नमक पानी में खुल गया व्यापारी को फिर से आधे रास्ते से ही घर लोटना पड़ा गधे ने हर दिन ऐसा करना शुरू कर दिया इसके कारण गरीब व्यापारी को बहुत ज्यादा नुकसान होने लगा लेकिन धीरे धीरे व्यापारी को गधे की यह युक्ती समझ आ गई थी एक दिन ग्यापारी ने सोचा कि क्यों न गधे की पीट पर ऐसा सामान रखा जाए जिसका वजन पानी में गिरने से दोगुना हो जाए यह सोचकर ग्यापारी ने गधे की पीट पर रुई से भरी बोरियां बान दी और उसे लेकर बाजार की ओर चल पड़ा जैसे ही पुलाया गधा रोज की तरह नदी में गिर गया लेकिन आज उसकी पीट पर लदा वजन कम नहीं हुआ बलकी और बढ़ गया गधा इस बात को समझ नहीं पाया ऐसा अगले दो से तीन तक होता रहा व्यापारी गधे की पीट पर रूई से भरी बोरी बान देता और पानी में गिरती ही उसका वजन दोगुना हो जाता आखिरकार गधे ने हार मान ली गधे को अब सबक मिल चुका था चौथे दिन जब व्यापारी और गधा बाजार के लिए निकले तो गधे ने चुपचाप पुलपार कर लिया उस दिन के बाद से गधे ने कभी भी काम करने में आलस नहीं दिखाया और व्यापारी के सारे नुकसान की धीरे-धीरे भरपाई हो गई बच्चों, आलसी गधे की कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अपने कर्टव्य का पालन करने में कभी भी आलस नहीं दिखाना चाहिए साथ ही, व्यापारी की तरह सही समझ और सूजबूच से किसी भी काम को असानी से किया जा सकता है